कोस्चन एक कचिली में इसी की दो पार्ट में फाइंड दा लेंथ एक्स एट विज द ब्लॉप स्टॉप और दूसरे में और तो यह एक सिस्टम एक फिक्सट वेज ज़ें यह यह फिक्सट है इसके उपर एक एम मास का ब्लॉक है जो यहां पर रखा हुआ है स्मूद सर्फेस पर यह बेसिकली लुड़कता बाता है इसको आप ऐसा समझो एक चोथाई सर्कुलर है ना या स्फेरिकल इस पर यह लुड़कता बाता है कितनी हैट तक हैच हैट नीचे गिरता है जब यह यहां होरिजॉंटल पर आजाता है तो इसको मिलती है इस्परिंग और फ्रिक्शन क्या मिलता है इसको इस्परिंग और फ्रिक्शन दोनों यहीं से स्टार्ट होते हैं और जो हमें x calculate करना है ना वो यहीं से करना है आप इस प्रिंग भी रोके इसको और friction भी रोकेगा बात समझ मारी है इस प्रिंग भी रोकेगी इससे पहले हमने आपको सवाल करवाया था कायब है सिर्फ इस्प्रिंग थी फ्रिक्शन नहीं था तो तीनों सवाल हो जाएंगे इस पहले सिर्फ इस्प्रिंग थी अभी स्प्रिंग और दूसरा पार्ट में सिर्फ इस्प्रिंग महां से गायब क तो जहां stop हो गया होगा वहाँ पर फिर velocity 0 तो kinetic energy 0 तो दो हम change in position जो है वो यही माल ले पहली position यह वाली माल ले और जो दूसरी final initial यह माल ले this is initial okay and this is final so that we will equate the change in kinetic energy as 0 तो हम पहला part कर रहे हैं भी बच्चों पहला part कर रहे हैं work done by all forces is equal to change in kinetic energy है ना और यह initial और यह final तो change in kinetic energy तो 0 तो work done by all forces कौन पहले हैं बच्चों इसके अंदर एक तो सबसे पहले है नॉर्मल है नॉर्मल लग रहे हैं यह इदर और displacement हो रहा है दर तो हर वक्त 90 degree पर है है ना सारी forces लिखे अलग अलग करके लिखते हैं work done by normal plus work done by mg conservative force है है ना work done by spring भी आने वाला है work done by spring है ना यह दोनों conservative हो गई है और बता हूँ work done by friction आर्या work done by इदर बैड़े यह पीछे रख दो टेबल पर रख दो इदर से पेट इदर से आओ गूम के इदर से वाला है work done by friction ठीक है work done by spring work done by friction और कोई work done रगया और बोलो ना ठीक work done by normal zero work done by mg इस पोजीशन पर हम जीपीई जीरो माल लेते हैं जीपीई जीरो माल लेते हैं तो वाग्ड़न ग्रेविटी बताओ पोजिटिव या नेगेटिव बस समझ मारी है कैसा हुआ भाई यह नीचे की तरफ आ रहा है और नीचे ही वोट्स भी लग रही है तो mg h work done by gravity कितना होगा बोलो mg h क्या किसी को कोई परिशानी आता हाँ इस प्रिंग की कानी का से शुरू होगी जब यह यहां पर टच होगा जब यह यहां पर क्या होगा टच होगा work done by spring यहां से शुरू होगा तो यहां से लेकर यहां तक का displacement कितना है x इसका spring constant कितना है k तो मैं क्या लिखूँ यह बताव half kx square लिखूँ या minus half kx square लिखूँ हां बलो जरा जली से देखो potential energy लिखते हैं हम हमेशा कैसी positive लेकिन work done कैसे लिखेंगे लिखेंगे या नहीं आपर बोलो अरे बात समझ में आती है इसके माइनस हाफ के x square बात के लिए उके वागड़न भाई spring हो गया वागड़न भाई friction बोलो स्यावड माइनस mu mg वागडन भाई friction भी यहीं से लागो होगा तो mg नीचे तो उपर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर वेट तो होगा नहीं इसका यहाँ पर कुछ हमने mg edge को gravitational potential energy को 0 माना है force को 0 नहीं माना weight 0 थोड़ी हुआ है mg नीचे तो normal उपर बास समझ भाई तो friction किसके पर आपड़ता है mu mg और किस से multiply कर दें x किस से multiply कर दें x बात के लिए रहे mu mg x बात के लिए रहे ठीक है mu mg constant है constant force multiplied by x is equal to 0 निकालना क्या है बच्चों हमें निकालना हमें यहाँ पर क्या है हाँ quadratic equation बन चुकी है half k x square plus mu mg x minus mg is equal to 0 हमें निकालना है यहाँ पर क्या है बच्चों x निकालना है तो कुछ नहीं है आप quadratic formula लगा देते हैं इसके अंदर बात समझना लागी नहीं quadratic equation है तो इसके अंदर x निकालने के लिए x किसके बढ़ा हो रोगा दर दली से बताओ minus b mu mg mu mg plus minus plus minus तो हम सिर्फ plus लिखेंगे हम सिर्फ क्या लिखेंगे plus क्योंकि यहाँ पर minus लगाने का मतलब क्या है कि पूरी value negative x will not be negative ठीक है ज़रा जली से बताओ mu square m square g square b square हो गया minus 4ac minus 4 into a into c c में फिर minus लगावा है तो यहाँ पर हम plus लगा लेते हैं तो 4 into 1 by 2 k x square oh x square क्यों है k 1 by 2 into k into mg h क्या बात क्यलिए रहे ok divide किसे कर दो ज़रा जली से बताओ उसको 2 into a 2 into 1 by 2 k ok this is the answer this is the value of x अगर आपको value dv आ जाएं कल को अब क्या करोगे आप direct यह लिखाओ अच्छा इम्तिहान में कैसे करेंगे इसको अगर यह j में आता है btex में आता है mu के bsc में आता है आपको यह याद रखना यह आनी है अब यह तो मैंने समझाने में तर नाइम लगाया आपको आपको यह याद हो रहा है जाए कि मुझे यह लिखना यह लिखना यह लिखना उसके बाद यह लिखना बात ख़ता है इसको लिखने में जादा जादा एक मिनट दिमाग लगाओगे थोड़ा सोच होगे पढ़ोगे तो इसको अगर पहले से तुमने कई बार कर रहा है इसको रूम पे जाके कई बार करना बात समझ मैं यह जब तुम करोगे तो याद हो जाएगा ठीक है इस में फिर वैल्यू पूट करनी है वैल्यू ऐसी देंगे कि तुमसे खट से निकलेगा अच्छा दूसरा पार और कर लेते बच्छों अभी पैन रोके दूसरा पार और ध्यान दे तो क Videos डूट और सकी चाहे जायों अचाने के में साठाव में इस पिरिंग रिमूफ कौन से गायब हो जाएगी स्किट उठाना यह होना गायन हो जाकते कहा혁 इस गायoff हो कहा नी आसान यह काहिन box कि था ऑगया मृट है यह तो गायब हो झागा अब दिखना क्या हो जांगा म्यू mg x-mg h mg खतम मुझे क्या निकलना है x निकलना है x will be equal to h upon mu बस क्रुश्चन क्या है एक ब्लॉग है, चलता चला रहा है कहीं से वो उसके पास यहां पर ब्लॉग स्टी वी थी इससे पहले क्या था हमें कुछ नहीं बदा यहां पर हमने अब्जर्व गिया इसकी व्लास्टी वी है और यहीं से फ्रिक्शन शुरू हो गया जिसका कोफिजन फ्रिक्शन म्यू इस इक्वल टू म्यू नॉट एक्स है इंपोर्टन बाद है बटा है नॉट करने वाली है बहुत जब यहां से फ्रिक्शन शुरू हो गया एक्स्टर्णल कोई ना फोर्स लग रही है ना कोई ड्राइविंग मेकैनिजम है बस इसके बाद इनिशल व्लास्टी भी थी तो इसकी व्लास्टी धीरी धीरी कम होना शुरू हो जाएगी यहां पर रुक गया है यहां पर ब्लास्टी की कितनी हो गई जीरो हो गई तो यहां से लेकर यहां तक इसने कितना डिस्टेंस कवर किया है यह यह लॉट कवर किया है बाद समझ मेरी है तो यह लॉट निकालना है यही किया नकालना है L-note नकालना है है तो इसके solution करते और सिक एक रिपख्ञी to displacement, बहुत गुंजाईश होगी, तो वो यहाँ पर क्या लगा देंगे, cos theta यानि माइनस 1 लगा देंगे, क्योंकि उन्हें पता है कि force of friction और displacement opposite direction में होते हैं, तो work done by the friction always negative, बास समझ भागी, तो क्या करते हैं, mu not x, यह न, यह तो mu हो गया, mg, यह normal हो गया, normal हो गया है यह नहीं, और क्या करूँ बिटा, into L0, और यहाँ पर क्या लगा देंगे, वो, minus का sign, this is work done by friction, बिटा, यही गलत हो जाता है, this is the wrong way to calculate the work done by the friction in this case, क्यों, क्योंकि मैंने आपको यह बताया था कि यह formula जब लगता है, जब यह force constant हो, नहीं आई यह बास मुझा, यह बहुत basic बात बता रहा हूं आपको, जब यह force constant होगी, तभी यह multiplication वाला formula लगा होगा आप, बताया था है यह एक दिन curve बना के, ऐसे force, ऐसे टेडी मेडी हो force, तो क्या करते हैं, direct नहीं लगा देते हैं, f dot d लगा देते हैं, क्या करते हैं आप, integration वाला तरीका प्यार करते हैं, तो बटाया यह तो wrong method of calculation, क्या बात clear है, क्यों, क्यों, wrong है, क्योंकि यह जो force है ना, यह force, यह variable है, कैसी है यह बटा, variable, variable क्यों है, क्योंकि देखो यहाँ पर x आ रहा है, तो x कहां से कहां तक vary कर रहा है, x is varying from 0 to L0, तो जैसे जैसे object आगे बढ़ेगा, यह x बढ़ेगा, x बढ़ेगा, तो mu0 x mg भी बढ़ेगा, यही तो force है, तो force भी बढ़ रही है, तो force variable नेचर की है या नहीं, शुरू में तो force 0 है, फिर force बढ़ती चली गई, तो यह formula हम यहाँ पर यूं करके apply नहीं कर सकते, क्या बात यह clear हो रही है तुम लोगों को या नहीं, हम क्या करेंगे, हम यह करेंगे, किसी टाइम में यह particle यहाँ पर था, और यह थोड़ा सा हिला, कितना हिला, BX, यह BX इतना कम था, कि force को बदलने का मौका ही नहीं मिला, force को बदलने का मौका ही नहीं मिला, बस समझ भाई, और यह BX जो थोड़ा सा हिला है, यहां से कितनी दूर है यह पार्टिकल जो यहां से कोई दूरी X कहां से काता को सकती जिए जीरो से लेके तो थोड़ा सा work done क्या होगा friction नहीं या नहीं वो हम निकाल सकते हैं product से तो हम क्या बोलेंगे वो थोड़ा सा work done due to friction वो थोड़ा सा work done due to friction is equal to f.dx क्या चीज़? f.dx f.dx कैसे निकालेंगे? जला जलनी से बताओ अरे बोलो ना कैसे निकालेंगे हाँ अभी तो आप differential formula लग रहे हो ना तो क्या लिखोगे बताओ दर जली से बताओ displacement बोलो displacement कितना है dx force बोलो जबो यहां तक पहुँच चुका है एक यहां तक पहुँच चुका है तो क्या होगा दर जली से बता मियू नाट एक्स mg बोलो अब समझ में आया है कै नहीं यह force कहां पर है यह force इस point पर इस point पर friction force किती है यह है और यह छोटा सा displacement हुआ है तो छोटा सा work done होगा यह नहीं अच्छा जहां कहीं भी यह दिक्टा है हमको तो हम यह लगा जेते हैं लगा है यह लिम्ट बोलो जीरो से लेगे ल लगा यह ले ल लगा यहां लगी यहां यह क्या मैं लेगा जब यह चोटा सा वर्ट यह चोटा सब दू प्रिक्शन आपके इंटिग्रेट होगा से हागा तक तो पूरा वक्डनलो वाई फ्रीक्शन आजाएगा अफशुरा है इसका इंटिग्रेशन दोảo अरे डिएक्स का इंटिग्रेश्ण की ओथा है एकस होता है या नहीं हमता तो इसका नवी फ्रीक्शंटola नोगा इसको वलुक् 개रAS लगाने तो रहां मैंने सो होगा रहाई इसका डारस्ट और इसका डारेक्षण तो लगे इसका डारेक्षण पीछे इसका डारेक्षण आगे मैंने आप लगेगा बात के लिए रहे ओके तब बही माइनस म्यू नॉट Mg integration 0 to L0 किसका x dx बोलो दोला क्या होगा x dx का integration क्यों भी शादमा क्या होगा x square by 2 क्यातना होगा माइनस म्यू Mg आगे चलके हम direct किया रहे हैं इसको याद रखना x square by 2 0 से L0 लगवा है L0 square by 2 होगे है तो माइनस Mew 0 L0 square Mg by 2 यह हो गया अरे मैंने गलत तो नहीं कर दिया work done by friction क्या हमें work done by friction निकालना है इसके अंदर नहीं हमें work done by friction निकालना हमें क्या निकालना है हमें तो L0 की value निकालना है हमें क्या निकालना है L0 की value और L0 की value जो है हम V की terms में निकालेंगे velocity की terms में निकालेंगे क्योंकि हमें जो input देरख्खा होता है आम तोड़ से हम output उसी की शकल में निकालना है क्या निकालेंगे यहां पर यहां पर लिख लें is equal to changing kinetics I hope कि ये बाते समझ में आ रही हो गी है आपको और यहां पर यह माइनस कानेटिक इसी जीरो क्योंकि स्टॉप हो गया है क्या बात के लिए वर्ग दन भाई फ्रिक्शन इस माइनस म्यू नॉट एल नॉट स्क्वाइर एम जी बाई और यहां पर यह माइनस कानेटिक इनरजी कितनी है हाफ एम वी स्क्वाइर कुछ कट्टो होना रहा है टू काटो एम काटो एम काटो हमको गया निकाल ला है अच्छा यह माइनस भी कट गया बेटा पर एल नॉट किसके बावार आगे जली से बता हो हाँ वी अपाँ दो iç मिओ नॉट जी और यह नीचे वाले जो चीज UCLA है ना नीचे वाला मेटिरियल यह किस में होगा बच्चों अंडर रूट में होगा क्या यह जा रहा है अब